हलो फ्रेंट्स आप सभी अच्छे होंगे ऐसी में आशा करती हूँ आज आपके लिए लाई हूँ सिहत का खजाना जो की बहुत इस फाइदे मंद है आप इस वीडियो को पूरा देखिए अगर आपकी हूँ पिस्वाने जा रहे हूँ तो ये वीडियो आपके लिए है तो आ चावल की बात करते हैं तो चावल में एक अच्छा स्रोथ होता है जो की फाइबर थाइमेन और मैगनेशियम और फासफोरस होते हैं जिससे की हमको इससे उर्जा मिलती है और स्वास्त पार्चन का जो कार है वो भी ये बहुत आथानी से कर देता है क्योंकि ये जो रेट कल जो तर के जो चोल बंदीश होता है इसमें फाइबर होता है तो ऺनघ कर दो घंदे हैं तो कोई स्वास्ता है संबंदित होता है जब वजन यंतल में भी ये मददकार होता है और मोती जैसे बाजरे की बगर हम बात करते हैं तो बाजरा भी एक मोटा अनाज में इसको गिना जाता है इसमें भी आइरन मैगनेशियम और फॉस्पोरस होता है जो की खूण की जो कमी को दूर करने में यह बहुत ज्यादा मदद लिए इसमें और अगर हम मकई की बात करते हैं तो मतव में जो ये विटामिन C होता है, जो कि एमेनिटी सिस्टर को मजबूत बनाता है, ये फाइबर से बर्पूर होता है, मगई का सेफन पेट के लिए फायदे मंद होता है, तो आप ये भी देखिए आनाज में ही शामिल कीजिए इसको क्योंकि जितने भी आनाज यहां पर मैंने रख होता है, इसको भी जल्वर किंटे पर नहीं होता है, जो कि पेट के स्वास के लिए पायदे मंद होता है, और बजन नियंत्रन करने में भी इस सहयाब होता है, और आपको पता ही yang behind the work को मात्रा में होता है, जो कि तुपा झानिक दूर कर सो कीặt है, ये तो भी जरूर के जिए रागी में केल्शियम होता है जो कि हटी ओ और दाप के लिए फायदे मंद होता है रागी में एंटी ओक्सिडेंट होते हैं जो कि फ्री रेडिकल से बश्टने में मदद करते हैं तो आप देख लिजे यहां पर सारे ही अनाजों को मैंने यहां पर शामिल किया है चलिए आईए अब हम बात कर लेते हैं अलसी की जिसमें की ओमेगा-3 fatty acid होता है और जो कि दिल के स्वास्त को सुधारने में मदद करती है और यह फाइबर से भरपूर होती है जिससे की पेट साफ रहता है और वजनी अंत्रण में भी मदद करती है अलसी में होते हैं जो की free radical से लड़ते हैं और शरीर को जो नुकसान पहुचाने वाले enzymes होते हैं उसको भी है उससे भी बचाता है तो कुल मिलाके आप यह देख लिए जितने भी हाँ पर अनाज है यह सभी हमारे लिए बहुत ही फाइड़े मंद है तो आप सभी जो अनाज हैं उसका समावेश अपने भोजन में एक जेहत मंद और और पोशक संपून भोजन का हिस्सा बन सकता है तो आप इसको जरूर बनाएए तो फिर मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में थैंक्स फर वाचेंग आशकरती हूं आपको यह वीडियो जरूर पसंद आया होगा आप कमेंट बॉक्स में भी पूछ सकते हैं अगर आप कुछ पूछना चाहते हैं इस विशे में वैसे तो आप इसकी क्वांटिट आप ले सकते हैं 10 किलो अगर आप क्यों ले रहे हैं तो आप आधा अधा किलो भी आप इसको जैसे आपने आधा किलो जो ले सकते हैं आधा किलो आपने बाजर ले सकते हैं तो इस तरह से आप सभी अनाजों को आधा अधा किलो के हिसाब से मेजर कर सकते हैं अगर आपने ग बselfish को लाप सकते हैं दोनों ही ऑप्षिन में आप इसको कर सकते हैं जैसा भी अच्छा लगता हो आप उस तरह से आप इसको ग्राइंड करवा सकते हैं और गेहों के साथ भी करवा सकते हैं लेकिन आप इसको ज्रूर शामिल कीजिये अपने डाइट में यह सिहत के से भरपूर है जो आपके लिए फायदेम्द है